नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का solution with Abhishek YouTube channel में। friends, इस वीडियो में भारत के 28 राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, राजधानी, लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटें और विधानसभा सीटें विद मैप के साथ कवर करेंगे और उस स्टेट के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं उनको भी इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आपको इस वीडियो में फुल्ली डिटेल से बताऊंगा। तो इस वीडियो को जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन जो है, सिक्किम राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो सिक्किम राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रेम सिंह तमांग जो हैं ये सिक्किम राज्य के मुख्यमंत्री हैं। अगर बात की जाए सिक्किम की, तो सिक्किम की जो है लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है सिक्किम राज्य है। और अगर बात की जाए सिक्किम राज्य की राजधानी जो है ये है गंगटोक। सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक। सिक्किम राज्य के राज्यपाल जो हैं ये हैं गंगा प्रसाद। गंगा प्रसाद सिक्किम राज्य के राज्यपाल हैं। और सिक्किम हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं जितेंद्र कुमार माहेश्वरी। जितेंद्र कुमार माहेश्वरी जो हैं ये सिक्किम हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जितेंद्र कुमार माहेश्वरी हैं। और सिक्किम राज्य की लोकसभा सीटें हैं एक, राज्यसभा सीट है एक और विधानसभा सीट जो है ये बत्तीस हैं। और लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है सिक्किम राज्य है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू जो है, मिजोरम राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो मिजोरम के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, मिजोरम के जो मुख्यमंत्री हैं जोरमथांगा हैं। अगर बात की जाए मिजोरम की, तो लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है मिजोरम की लोकेशन है। और मिजोरम राज्य की राजधानी जो है आइजोल है। और मिजोरम राज्य के राज्यपाल जो हैं हरि बाबू कंभमपति। हरि बाबू कंभमपति जो हैं ये मिजोरम राज्य के राज्यपाल हैं, गवर्नर हैं। और मिजोरम हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, मिजोरम जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं ये सुधांशु धूलिया हैं। सुधांशु धूलिया जो हैं ये मिजोरम हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। मिजोरम राज्य की लोकसभा सीटें जो हैं एक है, राज्यसभा सीट है एक और विधानसभा सीट जो है ये है चालीस। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है मिजोरम है। और मिजोरम के मुख्यमंत्री जो हैं जोरमथांगा हैं। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो नागालैंड राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये कौन है आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा नेफ्यू रियो। तो नागालैंड राज्य के मुख्यमंत्री जो है नेफ्यू रियो हैं। अगर बात की जाए नागालैंड की, तो लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है रेड कलर का जो है ये है नागालैंड। तो नागालैंड की राजधानी जो है ये है कोहिमा। नागालैंड के राज्यपाल जो हैं ये हैं जगदीश मुखी। जगदीश मुखी जो हैं ये नागालैंड के राज्यपाल हैं। अगर बात की जाए जगदीश मुखी जो हैं ये असम के भी राज्यपाल हैं। असम के राज्यपाल जो जगदीश मुखी हैं इनको जो है नागालैंड का अतिरिक्त प्रभार जो है दिया गया है। तो नागालैंड और असम के राज्यपाल जो हैं जगदीश मुखी हैं। और नागालैंड हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये सुधांशु धूलिया हैं। और बात की जाए मिजोरम के भी सुधांशु धूलिया हैं। तो ये चीज़ आप याद रखें, जो सुधांशु धूलिया जी हैं ये जो है नागालैंड हाई कोर्ट के भी मुख्य न्यायाधीश हैं। अगर बात की जाए मिजोरम हाई कोर्ट के तो वो भी हैं ये मुख्य न्यायाधीश। नागालैंड की जो लो, लोकसभा सीटें हैं दो हैं। अगर बात की जाए राज्यसभा सीट एक है और विधानसभा सीट जो है ये साठ है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, गोवा राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो गोवा राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये हैं प्रमोद सावंत। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए गोवा राज्य की तो गोवा राज्य की लोकेशन आप लोग देख लीजिए। गोवा की राजधानी जो है पणजी है। गोवा के राज्यपाल जो हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई हैं। और गोवा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं दीपांकर दत्ता हैं। और दीपांकर दत्ता जो है मुंबई हाई कोर्ट के भी मुख्य न्यायाधीश हैं और गोवा हाई कोर्ट के भी मुख्य न्यायाधीश हैं। गोवा राज्य की लोकसभा सीटें हैं दो, राज्यसभा सीट है एक और विधानसभा सीट जो है ये हैं चालीस। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये है गोवा की लोकेशन। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, विप्लव कुमार देव जो हैं ये हैं त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री। और त्रिपुरा की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, त्रिपुरा की राजधानी जो है ये अगरतला है। और त्रिपुरा की जो राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य हैं। और त्रिपुरा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं अकिल अब्दुल हमीद कुरैशी जो हैं ये त्रिपुरा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। और त्रिपुरा राज्य की लोकसभा सीटें दो हैं, राज्यसभा सीट है एक और विधानसभा सीट जो है ये साठ हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, मणिपुर राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? तो मणिपुर राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एन वीरेंद्र सिंह जो हैं ये मणिपुर राज्य के मुख्यमंत्री हैं। मणिपुर की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये है मणिपुर। मणिपुर की जो राजधानी है इम्फाल है। और मणिपुर के जो राज्यपाल हैं ला गणेशन हैं। और मणिपुर हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं पी वी संजय कुमार हैं। और मणिपुर राज्य की जो लोकसभा सीटें हैं दो हैं, राज्यसभा सीट एक है और विधानसभा सीट जो है ये साठ हैं और लोकसभा सीट दो हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए मणिपुर की।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, मेघालय राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो मेघालय राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कॉनराड संगमा जो हैं ये मेघालय राज्य के मुख्यमंत्री हैं। अगर बात की जाए मेघालय की, लोकेशन आप लोग देख लीजिए। मेघालय की जो बात की जाए राजधानी ये है शिलोंग। अगर बात की जाए राज्यपाल की तो सत्यपाल मलिक जो हैं ये राज्यपाल हैं। अगर बात की जाए मुख्य न्यायाधीश की, मेघालय हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की, तो विश्वनाथ सोमधर जो हैं ये हैं मुख्य न्यायाधीश मेघालय के हाईकोर्ट के। अगर बात की जाए मेघालय राज्य की लोकसभा सीटें दो हैं, राज्यसभा सीट एक है और विधानसभा सीट जो है ये साठ हैं। अगला जो है अरुणाचल प्रदेश, तो अरुणाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं ये हैं कौन? पीमा खांडू। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है अरुणाचल प्रदेश है। अरुणाचल प्रदेश राज्य की राजधानी ईटानगर है। अरुणाचल प्रदेश राज्य के जो राज्यपाल हैं डॉक्टर बी डी मिश्रा हैं। अरुणाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं सुधांशु धूलिया हैं। अगर बात की जाए अरुणाचल प्रदेश राज्य की लोकसभा सीटें दो हैं, राज्यसभा सीट एक है और विधानसभा सीट जो है ये साठ हैं। अगला जो राज्य है ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, हिमाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो हिमाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो जयराम ठाकुर जो हैं हिमाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश राज्य की राजधानी जो है ये शिमला है जो कि ग्रीष्मकालीन है, और दूसरी राजधानी जो है धर्मशाला है जो कि शीतकालीन है। तो दोनों राजधानी आप याद रखें। पहली राजधानी जो है ये है शिमला जो कि ग्रीष्मकालीन है, और दूसरी राजधानी जो है ये है धर्मशाला जो कि शीतकालीन है। हिमाचल प्रदेश राज्य के राज्यपाल जो हैं राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो हैं ये हिमाचल प्रदेश राज्य के राज्यपाल हैं। और हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं रवि विजय कुमार जो है मलिमथ, रवि जो है रवि विजय कुमार मलिमथ जो हैं ये हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। हिमाचल प्रदेश की लोकसभा सीटें जो हैं ये चार हैं और विधानसभा सीटें जो हैं, सॉरी जो राज्यसभा सीटें हैं ये तीन हैं और विधानसभा सीट जो हैं सिक्सटी एट हैं। तो आप लोग देख लीजिए एक बार और, लोकसभा सीटें चार हैं, राज्यसभा सीटें हैं तीन और विधानसभा सीटें जो हैं ये हैं कितनी, ये हैं सिक्सटी एट मतलब अड़सठ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए।
तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा पुष्कर सिंह धामी। पुष्कर सिंह धामी जो है उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री हैं। और उत्तराखंड की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है उत्तराखंड है। उत्तराखंड की अगर बात की जाए राज्य की राजधानी जो है उत्तराखंड की, ये है देहरादून, जो कि शीतकालीन है। देहरादून शीतकालीन है और गैरसैंण जो है ग्रीष्मकालीन है। तो गैरसैंण राजधानी जो उत्तराखंड की है ये ग्रीष्मकालीन है और उत्तराखंड की राजधानी देहरादून जो है ये शीतकालीन है। उत्तराखंड राज्य के राज्यपाल जो हैं गुरमीत सिंह हैं और उत्तराखंड राज्य के हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये राघवेंद्र सिंह चौहान। राघवेंद्र सिंह चौहान जो हैं उत्तराखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। और उत्तराखंड की जो लोकसभा सीटें हैं पाँच हैं, राज्यसभा सीट तीन हैं और विधानसभा सीट जो है ये हैं कितनी, सत्तर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है हरियाणा राज्य के जो हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये कौन हैं? तो ये हैं मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर जो हैं हरियाणा राज्य के जो है मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है हरियाणा है। और अगर बात की जाए हरियाणा की तो हरियाणा राज्य की राजधानी जो है चंडीगढ़ है और हरियाणा राज्य की जो राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय हैं और जो हरियाणा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा हैं। और हरियाणा की जो लोकसभा सीटें हैं ये दस हैं और राज्यसभा सीटें पाँच हैं और विधानसभा सीट जो हैं ये हैं नब्बे। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा भूपेश बघेल। और छत्तीसगढ़ की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी रायपुर है। छत्तीसगढ़ राज्य की राज्यपाल जो है अनुसुईया उइके हैं। और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं प्रशांत कुमार मिश्रा हैं। और छत्तीसगढ़ राज्य की लोकसभा सीटें ग्यारह हैं, राज्यसभा सीट पाँच हैं और विधानसभा सीटें जो हैं ये हैं नब्बे। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पंजाब राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो पंजाब राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं अभी हाल ही में बने हैं, आप लोग पहले सोच लीजिए। जो चरणजीत सिंह चन्नी जो हैं ये पंजाब राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पंजाब की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, पंजाब राज्य की राजधानी जो है चंडीगढ़ है। पंजाब राज्य के राज्यपाल जो हैं बनवारी लाल पुरोहित हैं, ये भी अभी हाल ही में बने हैं। और पंजाब हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं रविशंकर झा हैं। और पंजाब की लोकसभा सीटें जो हैं ये तेरह हैं और राज्यसभा सीटें सात हैं और विधानसभा सीटें जो हैं एक सौ सत्रह हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए पंजाब की।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है ये है झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हेमंत सोरेन जो हैं ये हैं झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये है झारखंड। झारखंड राज्य की जो राजधानी है रांची है और राज्यपाल जो हैं रमेश बैस हैं और हाई कोर्ट के, झारखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं डॉक्टर रवि रंजन हैं। लोकसभा सीटें चौदह हैं और राज्यसभा सीट छः हैं और विधानसभा सीट बयासी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है असम राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो असम राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये हैं कौन? हेमंत बिस्व शर्मा। तो हेमंत बिस्व शर्मा जो हैं ये असम राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है असम की लोकेशन है। असम की राजधानी दिसपुर है। असम के राज्यपाल जगदीश मुखी हैं और असम हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं सुधांशु धूलिया हैं और असम की लोकसभा सीटें जो हैं ये चौदह हैं और राज्यसभा सीट सात हैं और विधानसभा सीट जो है एक सौ छब्बीस हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव जो हैं ये तेलंगाना राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है ये तेलंगाना है और इसमें जो ये पार्ट है ये हैदराबाद है, ये पार्ट जो है हैदराबाद है और ये जो है ये है तेलंगाना। तो हैदराबाद से अलग हुआ है तेलंगाना, तो ये आप याद रखें। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है ये है तेलंगाना। अगर बात की जाए तेलंगाना की जो राजधानी है हैदराबाद है। तेलंगाना राज्य की जो राज्यपाल हैं तमिलिसाई साउंडराजन हैं। अगर बात की जाए तमिलिसाई साउंडराजन की तो और राज्य और जो तेलंगाना हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश हैं ये हिमा कोहली हैं। हिमा कोहली जो हैं ये तेलंगाना हाई कोर्ट के मुख्य न्याय जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। और तेलंगाना की जो लोकसभा सीटें हैं ये सत्रह हैं, राज्यसभा सीट सात हैं और विधानसभा सीट एक सौ उन्नीस हैं। और तेलंगाना के मुख्यमंत्री जो हैं के चंद्रशेखर राव हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है केरल राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो केरल राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये कौन हैं? तो पिनरई विजयन जो हैं ये केरल राज्य की मुख्यमंत्री हैं, केरल राज्य के पिनरई विजयन। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, केरल राज्य की राजधानी तिरुवनंतपुरम है और केरल के राज्यपाल जो हैं आरिफ मोहम्मद खान और केरल हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एस मणिकुमार हैं और केरल की लोकसभा सीटें बीस हैं, राज्यसभा सीट नौ हैं और विधानसभा सीटें जो हैं एक सौ इकतालीस हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन जो है उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं नवीन पटनायक हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए उड़ीसा की, उड़ीसा राज्य की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा राज्य के राज्यपाल गणेशी लाल हैं। उड़ीसा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एस मुरलीधर हैं और उड़ीसा की लोकसभा सीटें इक्कीस हैं, राज्यसभा सीट दस हैं और विधानसभा सीटें एक सौ सैंतालीस हैं।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 19 है, राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये कौन हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अशोक गहलोत। अशोक गहलोत जो हैं राजस्थान के जो है मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है ये राजस्थान है। राजस्थान राज्य की राजधानी जयपुर है, जिसे पिंक सिटी भी कहा जाता है। और राजस्थान राज्य के राज्यपाल जो हैं कलराज मिश्र हैं। और राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश इंद्रजीत मोहंती हैं। और राजस्थान की लोकसभा सीटें 25, राज्यसभा सीटें 10 और विधानसभा सीटें 200 हैं। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये हैं जगन जगन मोहन रेड्डी। जगन मोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश राज्य की राजधानी अमरावती है। आंध्र प्रदेश राज्य के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन हैं। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं अरुण कुमार गोस्वामी। अरुण कुमार गोस्वामी जो हैं ये उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं आंध्र प्रदेश के। आंध्र प्रदेश की लोकसभा सीटें 25 हैं और राज्यसभा सीटें 11 हैं और विधानसभा सीटें जो हैं 175 हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 जो है, गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये कौन हैं? तो अभी हाल ही में बने हैं भूपेंद्र भाई पटेल। तो भूपेंद्र भाई पटेल जो हैं गुजरात राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं। अगर बात की जाए गुजरात की तो गुजरात की लोकेशन आप लोग देख लीजिए। सबसे लंबी जो समुद्री तट रेखा है ये जो है गुजरात की ही है, तो ये आप याद रखें। गुजरात राज्य की राजधानी गांधीनगर। गुजरात के जो राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत और गुजरात हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं विक्रमनाथ हैं। और गुजरात की जो लोकसभा सीटें हैं 26 हैं, राज्यसभा सीट जो हैं 11 हैं और विधानसभा सीटें एक सौ बयासी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 जो है, कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए, अभी हाल ही में बने हैं। तो कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री जो बने हैं ये बने हैं बसवराज बोम्मई। तो बसवराज बोम्मई जो हैं ये कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं। अगर लोकेशन की बात की जाए तो लोकेशन आप लोग देख लीजिए। और जो है कर्नाटक के राज्य की जो राजधानी है बेंगलुरु है। कर्नाटक राज्य के राज्यपाल जो हैं थावरचंद गहलोत हैं। कर्नाटक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं अभय श्रीनिवासन ओका हैं। और कर्नाटक की जो लोकसभा सीटें हैं ये 28 हैं, राज्यसभा सीट जो हैं 12 हैं और विधानसभा सीटें जो हैं ये 225 हैं।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए, तो शिवराज सिंह चौहान जो हैं मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, भारत के मध्य में है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश राज्य के राज्यपाल मंगू भाई छगन भाई पटेल। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफ़ीक हैं। और मध्य प्रदेश की लोकसभा सीटें उनतीस हैं, राज्यसभा सीट ग्यारह हैं और विधानसभा सीट जो है दो सौ तीस हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये हैं M K Stalin. M K Stalin जो हैं तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, तमिलनाडु राज्य की राजधानी चेन्नई है। तमिलनाडु राज्य के राज्यपाल जो हैं आर एन रवि हैं और तमिलनाडु उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश संजीव बनर्जी हैं। और तमिलनाडु की लोकसभा सीटें उनतालीस हैं, राज्यसभा सीटें हैं अठारह और विधानसभा सीटें जो हैं ये दो सौ पैंतीस हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है, बिहार राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो बिहार राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं ये नीतीश कुमार हैं। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, बिहार की जो राजधानी पटना है, राज्यपाल फागू चौहान हैं और बिहार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं संजय कैरोल हैं। और बिहार की लोकसभा सीटें चालीस हैं और जो है राज्यसभा सीटें सोलह हैं और विधानसभा सीटें जो हैं दो सौ तैंतालीस हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, पश्चिम बंगाल राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो पश्चिम बंगाल राज्य की जो मुख्यमंत्री हैं ये ममता बनर्जी हैं। और पश्चिम बंगाल की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, पश्चिम बंगाल की जो राजधानी है कोलकाता है। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ हैं। पश्चिम बंगाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राजेश बिंदल हैं। और पश्चिम बंगाल की लोकसभा सीटें बयालीस हैं और राज्यसभा सीटें जो हैं सोलह हैं और विधानसभा सीटें दो सौ पंचानवे हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, तो ये है महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं उद्धव ठाकरे हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र राज्य की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं और महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता हैं। और महाराष्ट्र की लोकसभा सीटें हैं अड़तालीस, राज्यसभा सीटें हैं जो हैं उन्नीस और विधानसभा सीटें जो हैं ये हैं दो सौ अट्ठासी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट जो है, उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं? योगी आदित्यनाथ, आप सभी को पता होगा। लोकेशन आप लोग देख लीजिए उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है लखनऊ है और राज्यपाल जो है आनंदीबेन पटेल हैं। और उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं मुनीश्वर नाथ भंडारी। मुनीश्वर नाथ भंडारी जो हैं ये जो हैं उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। और उत्तर प्रदेश की जो लोकसभा सीटें हैं अस्सी हैं और राज्यसभा सीटें इकतीस हैं और विधानसभा सीटें जो हैं ये हैं चार सौ तीन।
अब हमने जो है भारत के 28 राज्य कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें मैंने राजधानी और मुख्यमंत्री, राज्यपाल, अगर बात की जाए लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटें, विधानसभा सीटें और जो है वहाँ के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश विद मैप के साथ कवर कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। आप देख लेते हैं भारत के जो आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहला केंद्र शासित प्रदेश जो है ये है दिल्ली। तो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के उपराज्यपाल कौन हैं? तो दिल्ली के उपराज्यपाल जो हैं ये हैं अनिल बैजल। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है दिल्ली की लोकेशन है और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली की राजधानी नई दिल्ली है और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं और दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं धीरू भाई नारायण भाई पटेल हैं और ये हैं धीरू भाई नारायण भाई पटेल जो हैं ये दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। और दिल्ली की लोकसभा सीटें जो हैं सात हैं, राज्यसभा सीट तीन हैं और विधानसभा सीटें जो हैं ये सत्तर हैं। अगला जो केंद्र शासित प्रदेश है ये है जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन हैं? तो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जो हैं ये कौन हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मनोज सिन्हा। तो मनोज सिन्हा जो हैं जे एंड के के उपराज्यपाल हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है जम्मू एंड कश्मीर है। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर है जो कि ग्रीष्मकालीन है। दूसरी जम्मू है जो कि शीतकालीन है। जम्मू और कश्मीर की लोकसभा सीटें पाँच हैं, राज्यसभा सीट चार हैं। और बात की जाए जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं ये पंकज मित्तल हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा। अगला जो है केंद्र शासित प्रदेश ये है दादर नगर हवेली दमन दीव। तो केंद्र शासित प्रदेश दादर नगर हवेली दमन दीव के प्रशासक कौन हैं? तो ये हैं कौन? प्रफुल्ल पटेल। प्रफुल्ल पटेल जो हैं दादर नगर हवेली दमन दीव के प्रशासक हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो लोकेशन है, ये लोकेशन जो है ये है किसकी? दादर नगर हवेली और दमन दीव की। अगर बात की जाए दादर नगर हवेली दमन दीव की राजधानी दमन है और दादर नगर हवेली दमन दीव के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दीपंकर दत्ता हैं। और दादर नगर हवेली दमन दीव की जो लोकसभा सीटें हैं ये दो हैं, राज्यसभा सीटें जो हैं ये जीरो हैं। अगला जो केंद्र शासित प्रदेश है ये है लद्दाख। तो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के उपराज्यपाल कौन हैं? तो लद्दाख के उपराज्यपाल जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए, तो राधा कृष्ण माथुर जो हैं ये लद्दाख के उच्च उपराज्यपाल हैं। लद्दाख के उपराज्यपाल जो हैं ये हैं राधा कृष्ण माथुर। लोकेशन आप लोग देख लीजिए। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की राजधानी लेह है। अगर बात की जाए केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं पंकज मित्तल हैं। और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट जो है जीरो है।
अगला जो केंद्र शासित प्रदेश है ये है चंडीगढ़। तो केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के प्रशासक कौन है? तो चंडीगढ़ के प्रशासक जो हैं ये हैं वीपी सिंह बदनौर। वीपी सिंह बदनौर जो हैं ये चंडीगढ़ के प्रशासक हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है चंडीगढ़ की लोकेशन है। केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो है रविशंकर झा हैं। और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ की लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट जो है जीरो है। अगला जो केंद्र शासित प्रदेश है ये पुदुचेरी है। तो पुदुचेरी की लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है पुदुचेरी है। पुदुचेरी के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो पुदुचेरी के मुख्यमंत्री जो हैं आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा एन रंगास्वामी। एन रंगास्वामी जो हैं पुदुचेरी के मुख्यमंत्री हैं। केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी की राजधानी पुदुचेरी है। केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी के उपराज्यपाल जो हैं ये तेलंगाना की जो राज्यपाल हैं टी साउंडराजन, इनको अतिरिक्त प्रभार जो है पुदुचेरी का दिया गया है। तो ये आप याद रखें, पुदुचेरी की जो राज्यपाल हैं ये तेलंगाना की जो राज्यपाल हैं टी साउंडराजन या तमिलिसाई साउंडराजन, इनको अतिरिक्त प्रभार जो है ये पुदुचेरी का दिया गया है। तो ये आप याद रखें। पुदुचेरी की लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट एक है और विधानसभा सीटें जो हैं तैंतीस हैं। और पुदुचेरी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं संजीव बनर्जी हैं। तो ये आप याद रखें। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है पुदुचेरी है। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप के प्रशासक कौन हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप के जो प्रशासक हैं ये कौन हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हैं एडमिरल डी के जोशी। तो एडमिरल डी के जोशी जो हैं अंडमान निकोबार द्वीप के प्रशासक हैं। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो है अंडमान निकोबार द्वीप है, जो रेड रेड है, ये जो दिख रहा है आपको, जो मैंने ये टच किया है इसको, ये जो है अंडमान निकोबार द्वीप है। अंडमान निकोबार द्वीप की राजधानी जो है पोर्ट ब्लेयर है। अंडमान निकोबार द्वीप की उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं राजेश बिंदल हैं। और अंडमान निकोबार द्वीप की जो लोकसभा सीट है ये एक है, राज्यसभा सीट जो है जीरो है। अगला जो है केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के प्रशासक कौन हैं? तो लक्षद्वीप के प्रशासक जो हैं ये हैं Dineshwar Sharma. A option correct हो जाएगा। लक्षद्वीप की जो राजधानी है कवारत्ती है और लक्षद्वीप के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं एस मणिकुमार हैं। और केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की जो लोकसभा सीट है ये एक है और राज्यसभा सीट जो है ये जीरो है। लोकेशन आप लोग देख लीजिए, ये जो बिंदी मैं रख रहा हूँ ये जो लोकेशन है ये लक्षद्वीप की है।
अब देख लेते हैं तो हम भारत के जो आठ आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं और 28 जो राज्य हैं उनको मैंने फिनिश फुल्ली डिटेल से कवर किया था। अब देख लेते हैं जो भारत के छः राज्यों में जो विधान परिषद है उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की सीटें जो हैं ये हंड्रेड हैं। हंड्रेड सीटें जो हैं उत्तर प्रदेश में हैं। सबसे ज़्यादा जो लोकसभा सीटें हैं ये उत्तर प्रदेश में हैं, कितनी हैं? अस्सी हैं। राज्यसभा सीटें उत्तर प्रदेश की सबसे अधिकतम हैं, ये इकतीस हैं। अगर बात की जाए जो विधान परिषद की सीटें हैं ये भी अधिकतम हैं, ये हैं हंड्रेड। अगर बात की जाए महाराष्ट्र की तो महाराष्ट्र में विधान परिषद की सीटें जो हैं ये हैं अठहत्तर और तेलंगाना में विधान परिषद की सीटें जो हैं ये हैं चालीस और बिहार राज्य में विधान परिषद की सीटें जो हैं ये हैं पचहत्तर। अगर बात की जाए कर्नाटक में विधान परिषद की सीटें कितनी हैं तो कर्नाटक में भी जो विधान परिषद की सीटें हैं ये पचहत्तर हैं। अगर बात की जाए आंध्र प्रदेश में तो आंध्र प्रदेश में जो विधान परिषद की सीटें हैं ये कितनी हैं तो ये पचास हैं। तो उत्तर प्रदेश में हंड्रेड हैं, महाराष्ट्र में अठहत्तर हैं, तेलंगाना में चालीस हैं, बिहार में पचहत्तर हैं, कर्नाटक में पचहत्तर हैं और आंध्र प्रदेश में पचास हैं। Thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।